So hey guys, welcome to the video. आज को हम बात करने वाले सीआरपीएफ खुली भर्ती 2022 बैच के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इनकी बहुत बड़ी नोटिफिकेशन के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो पर बने रहिए। वीडियो के अंदर आपको बताएंगे एजुकेशन, क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, कैसे इसको अप्लाई करना, कब से फॉर्म अप्लाइंग स्टार्ट है, ये सारा कुछ। तो वीडियो को देख रहे तो वन थाउजेंड प्लस लाइक का टारगेट रखें, हंड्रेड प्लस शेयर का टारगेट, तो जल्दी से पूरा कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय लेते हुए। सो गाइस, यहाँ पर अनअकैडमी बहुत बड़ी बैच जो है वो लेकर आई है बहुत बड़े ऑफर के साथ। यहाँ पर ऑफर ये है कि अगर आप अनलॉक ट्वेंटी कोड यूज़ करते हो तो आपको बीस परसेंट का ऑफ मिलेगा Subscription पे। ये ऑफर जो है चौदह से सोलह के बीच यहाँ पर चलने वाली है, जो कि यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। तो बहुत ज़्यादा आपको जो है वो प्राइस जो है वो डिक्रीज देखने को मिलेगा अगर आप अनलॉक ट्वेंटी कोड लगाते हो। किसी भी कैटेगरीज में आप अगर कोर्स बाय करते हो तो यहाँ पर ये कोड लगाकर आप बाय कर सकते हो। टारगेट जैसे NDA वन दो हज़ार बाईस बैच के लिए जो कि प्रैक्टिस बैच है, इसमें भी आप लगा सकते हो, ट्वेंटी परसेंट का ऑफ मिलेगा। किसी भी बैच में किसी भी कैटेगरीज में आप लगा सकते हो। तो यहाँ पर जो है इसके अंदर जो ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो। नीचे दिया गया लिंक हर बैच का आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिलेगा। तो ये बैच जो है वो सोलह मार्च दो हज़ार बाईस से स्टार्टिंग हो चुकी है और इसके अंदर जो है फाइनल परीक्षा CDS जो कि स्कोर कर सकते हैं बूस्टर के लिए यहाँ पर आप, जो कि यहाँ पर एमसीक्यू और पीवाईक्यू जो यहाँ पर बैच होने वाली है, ये भी बैच जो है वो सोलह मार्च से स्टार्टिंग है। तो ज्वाइन जरूर कर सकते हो इसके अंदर। और तीसरा जो बैच यहाँ पर चल रहा है जो कि अंतिम एन NDA के लिए, जो कि अंतिम यहाँ पर देख सकते हो अभ्यास के लिए, ये भी आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अंदर रणनीति NDA वन दो हज़ार बाईस बैच के लिए एग्जाम स्ट्रेटेजी ये यहाँ पर जो है डाल दिया गया वीडियो, आप जाकर देख सकते हो इसके अंदर। उसके बाद बात करते हैं आकांक्षा जो कि NDA के लिए टॉपर सेमिनार है, जो कि तेरह से सत्ताईस के बीच यहाँ पर जो है देखने को मिलेगा। तेरह, बीस और सत्ताईस और तीन अप्रैल, ये आपको डेट जो है मेंशन कर दिया गया। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज़रूर इस डेट से ज्वाइन कर सकते हो। तो जो भी बैच लेना चाहते हैं नीचे यहाँ पर दिया गया लिंक है, जाकर ज्वाइन कर लेना और अपना मन चूज करके जरूर यहाँ पर कोड यूज कर सकते हो। सो गाइज, यहाँ पर सीआरपीएफ के अंदर जो ऑफ एंड रैली की रिक्वायरमेंट की जो नोटिफिकेशन है इसके बारे में आपको मैं आपको पूरी डिटेल के साथ सबसे पहले इसकी जो है नोटिफिकेशन में क्या आई है ये सारा कुछ सबसे पहले आपको बता दें। सबसे पहले इस नोटिफिकेशन के अंदर हम जानते हैं टोटल पोस्ट के बारे में। तो टोटल पोस्ट यहाँ पर नॉट मेंशन है। ऑर्गेनाइजेशन बोर्ड नेम की हम बात करें तो यहाँ पर सीआरपीएफ होने वाली है। वैकेंसी की बात करें यहाँ पर आपको जो है ऑफ एंड रैली भर्ती दो जो दो हज़ार बाईस के अंदर जो है वो देखने को मिलेगा। बैच की बात करें यहाँ पर तो अप्रैल दो हज़ार बाईस बैच होने वाली है। जॉब कैटेगरी Defence की जॉब होगी। Job location all over India, पूरे भारत के बच्चे इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं होगी। हु कैन अप्लाई तो all India candidates state wise यहाँ पर जो है ये आपको जो है अप्लाई करना पड़ेगा। Exam centre all over India, आप कौन से स्टेट्स हो जरूर नीचे मेंशन कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर जेंडर की बात करते हो, only for unmarried male candidates के लिए, नॉट फीमेल के लिए, फीमेल आप अप्लाई नहीं कर सकते इसके अंदर। वहीं बात करते हैं यहाँ पर रैली जो स्टार्टिंग जो यहाँ पर होने वाली है, ये आपको जो देखने को मिलेगा वो जल्द ही आपको जो है रैली यहाँ पर कंडक्ट कराई जाएगी, ठीक है, जो कि आपको अपडेट यहाँ पर जो है मिल जाएगी सीआरपीएफ के ऑफिशियल वेबसाइट पे। वहीं बात करते हैं एप्लीकेशन मोड के बारे में, तो ऑनलाइन होगी। एप्लीकेशन फ़ी जो है वो हंड्रेड रुपया जो है आपको पे करना पड़ेगा और S T S C candidate से हो तो कोई फ़ी आपसे चार्ज नहीं करेगी। वहीं पेमेंट मोड आप किसी भी तरीके से कर सकते हो, क्रेडिट, डेबिट, नेट बैंकिंग, ये सारा कुछ जो है आपको पेमेंट मोड रखी गई है, आप ये सारे चीज़ों से यहाँ पर कर सकते हो। इसके अंदर वैकेंसी की हम जो बात करते हैं एज लिमिट के बारे में, तो एज लिमिट आपका कम से कम जो होना चाहिए वो मिनिमम यहाँ पर जो है सेवनटीन ईयर्स ओल्ड होना चाहिए। वहीं मैक्सिमम जो है वो ट्वेंटी टू ईयर्स होना चाहिए। और इसके अंदर आप अगर हो तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप इससे ज़्यादा हो चुके हो, यानी कि ट्वेंटी टू से ज़्यादा हो चुके हो, तो यहाँ पर जो है आप एस टी एस सी या फिर ओ बी सी से बिलोंग्स करो तो आपको यहाँ पर जो है रिलैक्सेशन आपको देखने को मिलेगा, जो कि तीन साल और पाँच साल का जो प्रावधान है वो आपको देखने को मिलेगा, जो कि नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा गया। आप नोटिफिकेशन को जरूर रीड कर लेना। इसके अंदर पे स्केल की बात करें यहाँ पर तो फोर्टी वन थाउजेंड से आपको जो है स्टार्टिंग देखने को मिलेगा और sixty nine thousand one hundred तक आपको जाएगी। इसके अंदर जब बात करते हैं नेशनलिटीज़ के बारे में तो इंडियन सिटीजन आप मस्ट इंपॉर्टेंट है, ये होना ही चाहिए। इसके अंदर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ पर तो ओनली फॉर जो चाहिए वो टेंथ पास चाहिए। अगर आप दसवीं पास हैं किसी भी बोर्ड से हो कोई फ़र्क यहाँ पर नहीं पड़ता है। आपका जो है कम से कम यहाँ पर कुछ कंडीशन है, अगर आप दसवीं पास हैं लेकिन हर सब्जेक्ट में आपको तीस नंबर मार्क्स जो है वो एग्रीगेट होना चाहिए, यानी कि आपके पास होना चाहिए। वहीं यहाँ पर बात करते हैं और भी डिटेल यहाँ पर खुद से रीड कर लेना। उसके बाद बात करते हैं फिजिकल फिटनेस टेस्ट के बारे में, तो मेल कैंडिडेट्स के लिए जो चाहिए वो फिजिकल जो चाहिए वो जनरल के लिए जो चाहिए वो आपका हाइट वो वन सिक्स नाइन यानी कि एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर। वहीं अगर कोई बच्चे नॉर्थ जोन से बिलोंग्स करो तो उनके लिए एक साठ ही है। और चेस्ट की बात करें दोनों के लिए यहाँ पर सत्तर से पचहत्तर सेंटीमीटर रखी गई है। वहीं बात करते हैं इसके अंदर यहाँ पर रनिंग टेस्ट के बारे में, तो आपको रनिंग जो कराई जाएगी वो वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर, वो भी सेवन मिनट के अंदर। टेन पुशअप लगानी है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सिलेक्शन प्रोसेस जो होने वाली है आपको जो है वो चार तरीकों से गुजरना पड़ेगा, physical, medical, written, final, merit list. कैसे इसको अप्लाई करना है पूरा यहाँ पर दिया गया, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको दिया गया, आप जाकर यहाँ पर अप्लाई का पूरी डिटेल यहाँ पर पढ़ लेना। कब से फॉर्म अप्लाइंग स्टार्ट है तो तेरह मार्च दो हज़ार बाईस से फॉर्म जो स्टार्ट हो चुकी है, बहुत सारे बच्चों ने स्टार्ट कर दिया गया है, बहुत सारे बच्चों का हो चुका है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पर लास्ट डेट तो तेईस जो तीस मार्च दो हज़ार बाईस है इसके अंदर है, तो बहुत काफ़ी समय है, आप आराम से आप अप्लाई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो ज़रूर नीचे कमेंट कर सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पर मैसेज कर सकते हो, या फिर आप टेलीग्राम पे जुड़ जाओ, सारा सॉल्यूशन जो है वहाँ आपको देखने को मिलेगा। Apply Online का यहाँ पर दिया गया लिंक, डाउनलोड ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पर जाकर पूरी डिटेल के साथ रीड कर सकते हो। तो मैं इस वेबसाइट का आपको लिंक नीचे प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर गूगल पे भी सर्च करके जा सकते हो, Sarkari government vacancy dot com, यहाँ से चले जाना, पूरी डिटेल के साथ रीड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। तो बस वीडियो को एंड करते हैं, आते हैं नेक्स्ट तो जय हिंद, जय भारत।